विधानसभा चुनावों को लेकर क्या बोले श्योपुर भाजपा के पूर्व जिलाध्यक्ष अशोक गर्ग। खबर कराहल से है, जहां आज श्योपुर बीजेपी के पूर्व जिलाध्यक्ष और पूर्व जिला पंचायत सदस्य अशोक गर्ग ने हमसे बात करते हुए बताया कि पूरे प्रदेश में बीजेपी की लहर है। इस बार भाजपा 150 से ज़्यादा सीटों के साथ पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने जा रही है। जब उनसे विजयपुर से चुनाव लड़ने संबंधी बात पूछी तो उन्होंने बताया कि मैं तो भाजपा पार्टी का एक कार्यकर्ता हूं। यदि पार्टी मुझे टिकट देती है तो मैं निश्चित ही कांग्रेस के प्रत्याशी को ज़्यादा वोटों से हरा दूंगा और जिसे भी हमारी पार्टी टिकट दे उसके लिए जी तोड़ मेहनत करूंगा। कांग्रेस को घेरते हुए उन्होंने कहा कि ये झूठ बोलने वाली पार्टी है जो पंद्रह महीने की सरकार में अपने वादे नहीं निभा पाई और प्रदेश को भ्रष्टाचार के रंग में रंग दिया। उन्होंने सरकार की योजनाएं गिनाते हुए बताया कि हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री गिनाते हुए बताया कि हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश की बहनों के लिए लाडली बहना योजना शुरू की, किसान सम्मान निधि योजना, तीर्थ दर्शन योजना और भी कई योजनाएं शुरू की। श्योपुर में रेलवे लाइन, मेडिकल कॉलेज जैसी बड़ी सौगातें दी हैं। हमारी जन आशीर्वाद रथ यात्रा को खूब समर्थन मिल रहा है। इस बार ग्वालियर चंबल में हम चौंतीस से चौंतीस सीटें जीतने वाले हैं।
आज हम सबके बीच हैं श्योपुर से बीजेपी के पूर्व जिलाध्यक्ष एवं पूर्व जिला पंचायत सदस्य आदरणीय अशोक गर्ग जी। अशोक गर्ग जी की माना जाए तो सीएम साहब शिवराज जी के बड़े खास माने जाते हैं। विकास कार्यों की बात की जाए तो ढोडर में जो महाविद्यालय और कराल में महाविद्यालय, वो इन्हीं के अध्यक्ष के कार्यकाल में सीएम शिवराज जी ने सौंपे थे। जी अशोक गर्ग जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, चुनाव नज़दीक हैं, क्या कहते हो इस बार कुछ बदलाव हो सकता है क्या?
चुनाव नज़दीक है और बदलाव तो होगा, बहुत बड़ा बदलाव होगा। हम डेढ़ सौ सीट के साथ madhya pradesh में पांचवी बार सरकार बनाएंगे।
सर, आप बदलाव की बात करते हैं, भाजपा कई वर्षों से madhya pradesh के सिंहासन पर काबिज है, तो सर ऐसा क्या डर सता रहा है जो बाहर के राज्यों के विधायक आकर यहाँ सर्वे कर रहे हैं कि किसे टिकट दिया जाए?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, भारतीय जनता पार्टी के विधायक बारह महीने चौबीस घंटे काम करते हैं। जैसे यूपी में चुनाव होते हैं तो हमारे यहाँ के वरिष्ठ कार्यकर्ता वहाँ जाते हैं और वहाँ के लोगों का सहयोग करते हैं, वहाँ की पार्टी का सहयोग करते हैं। उसी प्रकार आज madhya pradesh में चुनाव होने जा रहे हैं तो यूपी से या कहीं और बाहर से भी जो विधायक हैं, जो समझदार लोग हैं, संगठन के काम में संलग्न रहते हैं, वो लोग आते हैं और यहाँ पार्टी का सहयोग करते हैं।
टिकटों को लेकर सर रोज नए अपडेट आ रहे हैं, पार्टी में कहीं ना कहीं खींचतानी चल रही है, देश पार्टी के नेता आपके रोज पार्टी खाली करते जा रहे हैं, क्या कहते हो सर इस पर?
भारतीय जनता पार्टी एक संगठन, संगठनात्मक पार्टी है और टिकट की जो खींचतान की जब बातें हैं तो हमारे यहाँ कोई टिकट की खींचतान नहीं है, ना हमारे यहाँ कोई गुटबाजी है। अब कुछ लोग हैं जो स्वार्थ के वशीभूत इस प्रकार की प्रक्रिया देते हैं, प्रतिक्रिया देते हैं। बाकी हमारे यहाँ कोई खींचता नहीं है, जिसको पार्टी संगठन उम्मीदवार घोषित करता है वो चुनाव लड़ता है, पूरी पार्टी उसका सहयोग करती है।
रामनिवास रावत जी तो सर बिल्कुल डिक्लेयर चेहरा है कांग्रेस की तरफ से। क्या सर पार्टी पे अभी तक ऐसा कोई प्रत्याशी नहीं मिला है जो उनके खिलाफ उतारा जा सके? लोग कयास लगा रहे हैं कि पूरी बीजेपी पार्टी बौनी नजर आ रही है बीजापुर विधानसभा में।
भैया, भाई साहब, आपको मैं बताऊं कि ये सब उल्टा है। भारतीय जनता पार्टी के पास प्रत्याशियों की लाइन है, बल्कि मैं तो ये कहता हूं कि कांग्रेस के पास एक रामनिवास जी को अगर छोड़ करके कोई दूसरा प्रत्याशी नहीं है। जब से रामनिवास जी ने चुनाव लड़ना शुरू किया है तब से एक रामनिवास जी प्रत्याशी हैं, कांग्रेस में दूसरा प्रत्याशी पैदा नहीं हुआ। आज भी आप सर्वे की रिपोर्ट देखिए तो उसमें केवल सिंगल नाम आता है। हमारे यहाँ भारतीय जनता पार्टी में आप सर्वे की रिपोर्ट देखिए, उसमें तीन नाम, चार नाम, पांच नाम। तो भारतीय जनता पार्टी के पास तो प्रत्याशियों की लाइन है।
क्या मानते हो सर इस बार लाडली बहना योजना सर एक जो लॉन्च हुई है, विपक्ष आरोप लगाता है कि लाडली बहना योजना के नाम पे madhya pradesh का खजाना खाली कर दिया गया, क्या कहती हैं सर आप?
madhya pradesh का कोई खजाना खाली नहीं हुआ। madhya pradesh का खजाना जनता का खजाना है और उस खजाने पे madhya pradesh में रहने वाली जनता का पूरा हक है। आज आप देखिए, हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने किसान सम्मान निधि लागू की, उसके तहत छः हज़ार रुपये हर साल किसानों को सम्मान के रूप में दिए जा रहे हैं। इसी प्रकार माननीय मुख्यमंत्री जी ने किसानों को सम्मान निधि के रूप में छः हज़ार रुपये देने का काम किया है। आज इसी प्रकार से लाडली बहना योजना के तहत एक हज़ार रुपये महीने हमारी उन मा-, माता बहनों को देने का मुख्यमंत्री जी काम कर रहे हैं। ये बहुत अच्छी योजना है। कई परिवार ऐसे होते हैं कि जो आर्थिक रूप से कोई परेशान होते हैं तो उनकी छोटी-छोटी ज़रूरतें हैं वो उससे पूरी हो जाएं। एक भाई अपनी बहन के लिए अगर इतना नहीं करे तो कौन करेगा?
हम देख रहे हैं सर पार्टी के बड़े स्तर पर प्रदेश में केंद्र पर एक गुटबाजी देखी जा रही है। क्या सर श्योपुर बीजापुर विधानसभा में भी ये गुटबाजी है बीजेपी में?
madhya pradesh में भारतीय जनता पार्टी में कोई गुटबाजी नहीं है, ना प्रदेश स्तर पे है और ना जिला स्तर पे है, ना कोई विधानसभा स्तर पे है। हम सब मिलकर के, हमारे सभी नेता मिलकर के और भारतीय जनता पार्टी को चलाते हैं। आप, आप देखिए कि अभी चुनाव का दौर है विधानसभा का, उसमें माननीय तोमर साहब भी हैं, शिवराज सिंह जी भी हैं, माननीय ज्योतिरादित्य सिंधिया जी भी हैं, माननीय कैलाश विजयवर्गीय जी भी हैं, माननीय भूपेंद्र सिंह जी भी हैं, अमित शाह जी भी हैं। सारे जितने नेता हैं सब एक साथ बैठ कर के, एक टेबल पर बैठ कर के और निर्णय कर रहे हैं। कहाँ गुटबाजी है? कोई गुटबाजी नहीं है।
सर, पार्टी आज जन जन यात्रा आशीर्वाद निकाल रही है रैलियाँ, इससे कुछ समय पहले विकास यात्रा भी निकाली गई थी। विपक्ष आरोप लगाता है जनता के काम तो किए नहीं है, अब विकास के नाम पे बखान करने के लिए यात्राएँ निकाली जा रही हैं।
आप ये बताइए कि जब अगर विकास नहीं होगा तो विकास यात्रा कैसे निकलेगी? भाई कांग्रेस ने कभी विकास नहीं किया तो उन्होंने कोई विकास यात्रा निकाली है क्या? जो विकास करेगा वही तो, अगर हमने किसी का काम किया तो हम उसके घर जाके बताएँगे ना कि हमने भैया तुम्हारा ये काम किया। अगर काम नहीं किया तो अगर विकास यात्रा कैसे निकलेगी? रहा सवाल जन आशीर्वाद यात्रा का, तो हर बार चुनाव से पहले पाँच साल में एक बार जनता का आशीर्वाद लेने के लिए हमारे मुख्यमंत्री जी जन आशीर्वाद यात्रा निकालते हैं कि भाई मैं, मेरे को अगले पाँच साल के लिए जनता का आशीर्वाद चाहिए, और वो जनता उनको हजारों की संख्या में, लाखों की संख्या में पानी बरसते में सड़कों पर खड़े होकर के और हमारे मुख्यमंत्री जी को, भारतीय जनता पार्टी को आप देख रहे हो, आशीर्वाद दे रही है कि पाँच पांचवी बार आप सरकार बनाइए, हम आपके साथ हैं।
एक नैरेटिव है सर आपको लेकर, श्योपुर में सर आप काफ़ी लंबे समय से राजनीति कर रहे हैं, जिला अध्यक्ष रहे हैं, जनपद जिला के सदस्य रहे हैं, तमाम सारी आपके पास उपलब्धियाँ हैं, कद्दावर नेता हो सर बीजेपी की। ऐसा सर क्या हुआ था 2018 के चुनावों में कि आपके भाजपा प्रत्याशी कांग्रेस से इतने बड़े मतों से हार गए?
इसका ये कारण रहा है कि जो कांग्रेस के प्रत्याशी थे वो तीन बार से बीएसपी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे, तो जातिगण संख्या तो उनकी है। उसके बाद में उन्होंने पार्टी चेंज करके और कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण कर ली, और कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण करने के बाद में सिंपैथी की वजह से उनको वोट मिला और वो हमारी हार का कारण बना।
बताते हैं सर, सिंधिया जी को उस समय मुख्यमंत्री चेहरा भी बनाया गया था, उस उसका कुछ फर्क पड़ा था क्या सर?
हाँ, ये भी कारण था कि उस समय जो उन्होंने सिंधिया जी को मुख्यमंत्री का चेहरा बनाया और मुख्यमंत्री सिंधिया जी को देखने के लिए लोगों ने वोटिंग कर दिया।
सेव कर दे वीडियो है दूसरी लीगो। अभी जो अमित शाह जी का दौरा था श्योपुर में, वो अचानक रद्द हो गया था। विपक्ष के लोग आरोप लगा रहे हैं भीड़ भीड़ कम आई थी इसलिए दौरा रद्द कर दिया गया। अमित शाह जी को क्या मुंह दिखाता जिला प्रशासन?
आप ये देखिए कि मीडिया को चौथा स्तंभ माना जाता है, और जब अमित शाह जी का यहाँ दौरा कार्यक्रम तय हुआ तो पूरा मेला ग्राउंड खचाखच भरा होता, पूरी सड़कें चारों तरफ से लबालब थी और चारों तरफ से रास्ते जाम हो गए। इतनी सारी भीड़ इन हमारे कांग्रेस के मित्रों को नहीं दिखाई देती। एक काम के लिए मैंने फ़ोन किया तो वो हमारे बच्चे ने कहा कि वो तो पूरा रोड जाम हो रहा है, मैं कैसे आ पाऊँगा। तो इस प्रकार इतनी भीड़ थी कि मैंने तो इतनी भीड़ कभी श्योपुर में देखी नहीं।
क्या कहते हो सर, कार्यक्रम तो रद्द हो गया, क्या सर गृह देश के गृह मंत्री क्या दोबारा श्योपुर आ सकते हैं?
कार्यक्रम जो रद्द हुआ वो एक भारी बारिश के कारण, हवाई जहाज से, हेलीकॉप्टर से उनको श्योपुर आना था, लेकिन बारिश इतनी हो गई कि हेलीकॉप्टर उड़ नहीं सका और अमित शाह जी को कार्यक्रम रद्द करना पड़ा। और कार्यक्रम रद्द होने के बाद में माननीय नरेंद्र सिंह जी ने उस कार्यक्रम को और अश्विनी वैष्णव जी ने उस कार्यक्रम को संबोधित किया। उसके बाद दूरभाष पर अमित शाह जी ने संबोधित करते हुए बात कही है कि आज मौसम खराब होने के कारण मैं आपके बीच में उपस्थित नहीं हो सका, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि चुनाव के पहले मैं आपके बीच में उपस्थित होऊंगा।
सर सर्वे में नाम चल रहा है सर, आपका भी अच्छा नाम चल रहा है और सभी प्रत्याशियों की दौड़ से आपका आगे नाम है, कई चैनल इसका खुलासा भी कर चुके हैं। क्या मानते हो सर, यदि आपको टिकट मिलता है तो क्या इस बार रामनिवास रावत जी को फिर से हरा पाओगे?
देखो, सर्वे में नाम चलना एक अलग बात है। अगर पार्टी कहीं ना कहीं अपने को मौका देती है तो रामनिवास जी को तो हमने अगली बार भी हराया और रामनिवास जी को तो रामनिवास जी तो अब अब भी तेईस में भी चुनाव हारने वाले हैं।
सर यदि पार्टी ने आपको टिकट दिया और आप बीजापुर विधानसभा से माननीय विधायक हो गए, सर पहली प्राथमिकता कराल के लिए क्या होगी जो कार्य आप करना चाहें?
कराल के लिए पहली प्राथमिकता नगर पंचायत की है और उसके अलावा वनवासी क्षेत्र होने के कारण यहाँ रोजगार के साधन उपलब्ध हों, कोई अच्छी फैक्ट्रियाँ डलें जिससे युवाओं को यहाँ रोजगार मिले। और वैसे भी अभी श्योपुर में आप देख रहे हैं कि बड़ी रेल लाइन का काम बड़ी जोरदारी से चल रहा है और जब ये संपन्न होगा तो हमारे श्योपुर क्षेत्र में, श्योपुर ज़िले में बहुत अच्छी तादाद में रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। कच्चे माल की हमारे यहाँ कोई कमी नहीं है, फैक्ट्रियाँ लगेंगी, धान का हमारा कटोरा कहा जाने लगा है, तो अच्छी फैक्ट्री लगेंगी और फैक्ट्री लगेंगे तो लोगों को रोजगार उपलब्ध होंगे, अपन उसमें कहीं न कहीं सहभागी बनेंगे।
सर इस बार आप भाजपा का चुनाव केवल कांग्रेस से ही नहीं सर, आम आदमी पार्टी से भी होने वाला है। आम आदमी पार्टी भी इस बार प्रदेश में कुछ बड़ा करने वाली है, जिसमें बीजापुर विधानसभा में तो तैयारियां भी शुरू हो गई हैं। उन्होंने अपना एक गारंटी कार्ड इशू कर दिया है। क्या कहती हैं सर?
आम आदमी गारंटी कार्ड गुजरात में भी जारी किया था। क्या हुआ गुजरात में? एक गारंटी कार्ड जारी करना और उसको पृथ्वी ज़मीन पर लाना अलग बात होती है। आम आदमी पार्टी के पास कुछ नहीं है।
सर, लोग कयास लगा रहे हैं, काफ़ी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे भी देखने को मिल रहा है कि सिंधिया जी कुछ नाराज़ से चल रहे हैं। क्या सर ऐसा है? वो बताते हैं कि उनके विधायकों को टिकट नहीं मिल रहा है इसलिए वो नाराज़ हैं। कहीं ऐसा ना हो सर सिंधिया जी की नाराज़गी बीजेपी पर ही भारी पड़ जाए।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये सोशल मीडिया वाले कुछ भी कहते रहते हैं। अभी आप देखो यात्रा में सिंधिया जी ने ही श्योपुर से यात्रा शुरू की, नरेंद्र सिंह जी उनके साथ थे। वो अभी जो लिस्ट चल रही है टिकटों के बंटवारे में, तो काफ़ी लोग हैं जिनको टिकट दे रहे हैं और सब मिल करके एक साथ बैठ करके और निर्णय करते हैं। और पार्टी तो ऐसा है कि जीतने वाले उम्मीदवार को ही टिकट देती है।
श्योपुर में सर एक बाढ़ आई थी कुछ समय पहले, जनता आरोप लगाती है कि समाज सेवियों ने सेवा की थी जनता की और प्रशासन ने बिल वसूली के नाम पर बिल लगाए थे।
बाढ़ आई थी श्योपुर में, बहुत भयंकर त्रासदी हुई और वो दिन आज भी हमको याद है कि चारों तरफ से श्योपुर घिर गया था। इतनी भयंकर बाढ़ कभी जीवन में नहीं देखी। और जब वो बाढ़ आई तो जो समाज सेवी हमारे श्योपुर ज़िले के रहने वाले हैं और दूर दराज के गाँव के रहने वाले हैं, राजस्थान के लोग भी थे और भी लोग थे, जिन लोगों पे जैसी मदद बन पाई वो दौड़ करके उन लोगों ने उन बाढ़ में फंसे लोगों की मदद की। और जहाँ तक प्रशासन का मदद करने का और बिल बनाने का है, तो आपने देखा होगा कि जब वो पानी भरा, घर के कई मकान उसमें ध्वस्त हो गए, कई दुकानों में पानी भर गया, उन दुकानों में किरानों का सामान, इलेक्ट्रिक का सामान सब सड़कों पे लोगों ने फेंका। तो उसको ग्वालियर से, shivpuri से प्रशासन के लोग आए, मशीनें आई, उसको साफ़ किया, साफ़ करके के शहर को पूर्व की भांति उस दशा में लाने का उन्होंने काम किया। फिर उसमें लोगों के कई घर उजड़ गए, तो महीनों तक लोग दूसरों के मकानों में, होटलों में, धर्मशालाओं में उनमें रहे, तो उनको खाने की व्यवस्था, भोजन की व्यवस्था स्वयं सेवियों ने भी की और प्रशासन ने भी की। अब प्रशासन तो जो खर्च होगा उसका तो पैसा लेगा।
आपने सर लाके काफ़ी सारे जवाब दिए। आपसे एक अंतिम सवाल है, बहुमत की सरकार तो सर आप कह रहे हैं बनने जा रही है भाजपा की। ग्वालियर चंबल में सर चौंतीस सीटें हैं। पिछली बार सिंधिया जी के उधर होने की वजह से बीजेपी पिछड़ गई थी, इस बार सर वो आपके साथ हैं, कितनी सीटें सर ला पाओगे?
पिछली बार सिंधिया जी हमारे साथ नहीं थे, अब सिंधिया जी हमारे साथ हैं तो मैं कहता हूँ तो हम तो चौंतीस की चौंतीस सीट जीतेंगे।
सर आप श्योपुर में जिला अध्यक्ष रहे, एक बड़ी ज़िम्मेदारी होती है सर जिला अध्यक्ष होना भाजपा जैसी पार्टी का। क्या सर ऐसे कार्य आपने अपने कार्यकाल के दौरान कराए जिन्हें आप सर हमें बताना चाहें?
मेरे जिला अध्यक्ष के कार्यकाल में कई काम ऐसे हैं जिनको अपन बता सकते हैं। हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में, क्षेत्र में जैसे ढोडर क्षेत्र है, आज़ादी के बाद से वहाँ कभी कोई मुख्यमंत्री नहीं पहुँचे। हम हमारे कार्यकाल में माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान जी को ढोडर ले गए। बीस हज़ार की संख्या बिना किसी साधनों के वहाँ एकत्रित हुई और मुख्यमंत्री जी ने एक हमारे छोटे से गाँव में महाविद्यालय की स्थापना की। आज पाँच साल से वहाँ महाविद्यालय चल रहा है। कराल में भी मुख्यमंत्री जी ने हमारी कार्यकाल में महाविद्यालय की घोषणा की, जो शासकीय महाविद्यालय यहाँ पर है। श्योपुर से लेकर के ढोडर और ढोडर से लेकर के श्यामपुर तक प्रधानमंत्री सड़क योजना के तहत मेन कैनाल पर सत्तर किलोमीटर सड़क बनी, जिससे लोगों को कभी ऐसा सोचा नहीं था उन्होंने कि हमको भी कभी नहर पे सड़क देखने को मिलेगी। तीस बिस्तर का हॉस्पिटल बना, उसकी स्वीकृति मिली और गाँव में चौपाल लगा करके और हमने लोगों की समस्याओं का समाधान किया। उज्ज्वला गैस योजना के तहत सिलेंडरों का वितरण भी हुआ और कई गाँव ऐसे हैं जहाँ बिजली पहुँचना असंभव था, जैसे सांड है, बागवानी है, तमाम ऐसे गाँव हैं, उन गाँवों में सब में बिजली पहुँचाने का किया। तो सरकार की मदद से, माननीय मंत्री जी आशीर्वाद से, माननीय सिंह तोमर जी, अनूप मिश्रा जी के आशीर्वाद से हमने उनके संज्ञान में ला करके ग्रामीण क्षेत्रों में जितना ज़्यादा से ज़्यादा काम करने था हमने किया, सफल हुए।
आप सर कह रहे हैं मुख्यमंत्री जी ने इतने सारे कार्य किए, इतने लोकप्रिय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी madhya pradesh में हैं, फिर सर ऐसा क्या कारण बन रहा है इस बार कि उनको मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं बताया जा रहा है? ऐसी क्या बात है फिर सर?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अब ये मुख्यमंत्री जी का चेहरा, मुख्यमंत्री वही रहेंगे और सब मिलकर के पार्टी का काम करेंगे और पार्टी सरकार बनाएगी। आपको बता दूँ कि भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो कार्यकर्ता आधारित पार्टी है। और जैसे कांग्रेस है तो गांधी खानदान से है, समाजवादी पार्टी है तो मुलायम सिंह यादव, अखिलेश यादव, तो बीएसपी है, तो ये सब जो है ना एक परिवारवादी पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो कार्यकर्ताओं के आधार पर चलती है। उसमें कार्यकर्ता ही सर्वोपरि पर ही होता है, कार्यकर्ता की सलाह पे ही वो चलती है। एक छोटे से छोटा कार्यकर्ता भी बड़े पद पे पहुंच सकता है और बड़े से बड़ा कार्यकर्ता भी छोटे पद पे आ सकता है। तो भारतीय जनता पार्टी एक कार्यकर्ता आधारित पार्टी है। हमारे देश में भारतीय जनता पार्टी अन्य पार्टियों से अलग है और उनकी विचारधारा राष्ट्र के लिए काम करती है, जनता के लिए काम करती है, जनहित के लिए काम करती है।
हमारे साथ जुड़े थे पूर्व श्योपुर के पूर्व जिला अध्यक्ष अशोक गर्ग जी, जिन्होंने पूर्ण बहुमत सरकार बनने की बात कही है और इस बार ग्वालियर चंबल से पूरी चौंतीस चौंतीस सीटों पर जीतने का दावा किया है। अब अंततः चुनाव नज़दीक है, चुनाव ये तय करेंगे कि किसकी बहुमत की सरकार बनने जा रही है।